प्रिय मित्रों, ॐ_वास्तु_ज्योतिष चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन। श्रीमद् भगवद गीता महात्म में, महात्म सहित जो गीता प्रेस गोरखपुर की जो है, इसमें हम पितृदोष से संबंधित वीडियो डाल रहे हैं और इसमें हमने सत्रह अध्याय, अट्ठारह अध्याय का महात्म भी और दिया हुआ है। और ये लास्ट अध्याय है, यानी कि अठारहवां अध्याय आखिरी है, लेकिन ये अठारहवां अध्याय बड़ा है, तो हम इसको दो भागों में आपको सुनाने जा रहे हैं क्योंकि बड़ा काफ़ी वीडियो है। तो चलिए, पितृदोष जिनके हमने पहले आपको बतला रखा है, जो जो व्यक्ति पितृदोष से संबंधित समस्या है उनकी, उसके निवारण हेतु हमने ये वीडियो डाले हुए हैं। आशा करते हैं आपको पसंद भी आ रहे होंगे। चलिए, कुछ त्रुटियां हैं, हम उसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। चलिए हम यहाँ पर प्रारंभ करते हैं अठारहवां अध्याय। ओम श्री परमात्मे नमः। इसके उपरांत अर्जुन बोले, हे महाबाहो, हे अंतर्यामिने, हे वासुदेव, मैं संन्यास और त्याग के तत्व को पृथक पृथक जानना चाहता हूँ। इस प्रकार अर्जुन के पूछने पर श्री कृष्ण भगवान बोले, हे अर्जुन, कितने ही पंडित जन तो काम्य कर्मों के त्याग को संन्यास जानते हैं और कितने ही विचार कुशल पुरुष सब कर्मों के फल के त्याग को त्याग कहते हैं तथा कई एक विद्या विद्वान ऐसे कहते हैं कि कर्म सभी दोषयुक्त है, इसलिए त्यागने के योग्य है। और दूसरे विद्वान ऐसे कहते हैं कि यज्ञ, दान और तप स्वरूप कर्म त्यागने योग्य नहीं है। परंतु हे अर्जुन, उस त्याग के विषय में तू मेरे निश्चय को सुन। हे पुरुषश्रेष्ठ, वह त्याग सात्विक, राजस और तामस ऐसे तीनों प्रकार का ही कहा गया है तथा यज्ञ, दान और तप स्वरूप कर्म त्यागने योग्य नहीं है, किंतु वह निसंदेह करना कर्तव्य है, क्योंकि यज्ञ, दान और तप यह तीनों ही बुद्धिमान पुरुषों को पवित्र करने वाले हैं। इसलिए पार्थ, यह यज्ञ, दान और तप स्वरूप कर्म और भी संपूर्ण कर्म, संपूर्ण श्रेष्ठ कर्म आसक्ति को और फल को त्याग कर अवश्य करने चाहिए, ऐसा मेरा निश्चय किया हुआ उत्तम मत है। और हे अर्जुन, नियत कर्म का त्याग करना योग्य नहीं है, इसलिए मोह से इसका त्याग करना तामस त्याग कहा गया है। यदि कोई पुरुष जो कुछ कर्म है वह सब ही दुख स्वरूप है, ऐसे समझकर शारीरिक क्लेश के भय से कर्मों का त्याग कर दे तो वह पुरुष उस राजस त्याग को करके भी त्याग के फल को प्राप्त नहीं होता है, अर्थात उसका वह त्याग करना व्यर्थ ही होता है। हे अर्जुन, करना कर्तव्य है ऐसे समझकर ही जो शास्त्र विधि से नियत किया हुआ कर्तव्य कर, कर्म आसक्ति को और फल को त्याग कर किया जाता है, वह ही सात्विक त्याग माना गया है। अर्थात कर्तव्य कर्मों को स्वरूप से न त्याग कर उसमें जो आसक्ति और फल का त्यागना है, वही सात्विक त्याग माना गया है। हे अर्जुन, जो पुरुष अकल्याणकारक कर्म से तो देश नहीं करता और कल्याणकारक कर्म से आसक्त नहीं होता, वह शुद्ध सर्व सत्यगुण रूप से युक्त हुआ पुरुष संशय रहित ज्ञानवान और त्यागी है, क्योंकि देहधारी पुरुष के द्वारा संपूर्णता से सब कर्म त्यागे जाने को शक्य नहीं है। इससे जो पुरुष कर्मों के फल का त्यागी है, वही त्यागी है, ऐसे कहा जाता है। सकामी पुरुष के कर्म का ही अच्छा बुरा और मिला हुआ ऐसे तीन प्रकार का फल मरने के पश्चात भी होता है और त्यागी पुरुष के कर्मों का फल किसी काल में भी नहीं होता है, क्योंकि उनके द्वारा होने वाले कर्म वास्तव में नहीं है। हे महाबाहो, संपूर्ण कर्मों की सिद्धि के लिए अर्थात संपूर्ण कर्मों के सिद्ध होने में यह पाँच हेतु सांख्य सिद्धांत कहे गए हैं। उनको तू मेरे से भली प्रकार जान। हे अर्जुन, इस विषय में आधार और कर्ता तथा न्यारे न्यारे करण और नाना प्रकार की न्यारी न्यारी चेष्टा एवं वैसे ही पांचवा हेतु दैव्य कहा कहा गया है। इसलिए क्योंकि मनुष्य मन, वाणी और शरीर से शास्त्र के अनुसार अथवा विपरीत भी जो कुछ कर्म आरंभ करता है, उसके वह पाँचों ही कारण हैं। परंतु ऐसा होने पर भी जो पुरुष अशुद्धि बुद्धि होने के कारण उस विषय में केवल शुद्ध स्वरूप आत्मा को करता देखता है, वह मलिन बुद्धि वाला अज्ञानी यथार्थ नहीं देखता है। हे अर्जुन, जिस पुरुष के अंतकरण में करता हूँ ऐसा भाव नहीं है तथा उसकी बुद्धि सांसारिक पदार्थों में और संपूर्ण कर्मों में लिपायमान नहीं होती, वह पुरुष इन सब लोकों को मार कर भी वास्तव में न तो मरता है और न ही पाप से बंधता है। हे भारत, ज्ञाता, ज्ञान और देह ये तीनों तो कर्म के प्रेरक हैं, अर्थात इन तीनों के संयोग से जो कर्म में प्रवृत्त होने की इच्छा उत्पन्न होती है और कर्ता, करण और क्रिया ये तीनों कर्म के संग्रह हैं, अर्थात इन तीनों के संयोग से कर्म बनता है। उन सब में ज्ञान और कर्म तथा कर्ता भी गुणों के भेद से सांख्य शास्त्र में तीन तीन प्रकार कहे गए हैं। उनको भी तू मेरे से भली प्रकार सुन, हे अर्जुन, जिस ज्ञान से मनुष्य पृथक पृथक सब भूतों में एक अविनाशी परमात्मा को विभाग रहित समभाव से स्थित देखता है, उस ज्ञान को तू सात्विक जान। और जो ज्ञान अर्थात जिस ज्ञान के द्वारा मनुष्य संपूर्ण भूतों में भिन्न भिन्न प्रकार के अनेक भावों को न्यारा न्यारा करके जानता है, उस ज्ञान को तू राजस जान। और जो ज्ञान एक कार्य रूप शरीर में ही संपूर्णता से दृश्य आसक्त है, अर्थात जिस विपरीत ज्ञान के द्वारा मनुष्य एक क्षण भंगुर नाशवान शरीर की ही, शरीर को ही आत्मा मानकर उसमें सर्व स्व की भांति आसक्त रहता है, तथा जो बिना युक्ति वाला तत्व अर्थ से रहित और तुच्छ है, वह ज्ञान तामस कहा गया। हे अर्जुन, जो कर्म शास्त्र विधि से नियत किया हुआ और कर्तापन के अभिमान से रहित फल को न चाहने वाला पुरुष द्वारा बिना राग द्वेष से किया हुआ वह कर्म सात्विक कहा जाता है। और जो कर्म बहुत परिश्रम से युक्त है तथा फल को चाहने वाला और अहंकार युक्त पुरुष द्वारा।